दम पन्द गाथा कथा नमबर 128 या 128 कथा इस प्रकार है कि एक सुप बुद्ध होते हैं सुप बुद्ध रिस्ते में बुद्ध के मामा लगते हैं वो बुद्ध को नहीं समझते कुछ भी बताते हैं कि एक बार जब बुद्ध अपने भिक्को संगे साथ जा रहे थे तो उन्होंने बुद्ध का रास्ता लोग दिया और बुद्ध ने अपना रास्ता बदल लिया कुछ लोग कहते हैं कि फिर बुद्ध ने उनसे कहा कि ये साथमे दिन मर जाएगा कहانी है कहانी बता रहूँ आपको क्योंकि कहानिया मोशली कालपनिख है या कुछ ना कुछ अते श्युक्ति का धारप है भो भी बताओंगा आपको तो वो सातमे दिन उनके किसी गुप्चरने कहा कि बुधर ने कहा है कि सातमे दिन आप मर जाओगे सीडियों से गिर कर. तो उसने अपने जितनी भी सीडियां थी, वो सारी सारी भाँ से हटवा दी हो, सेवकोगे कहा के वो सात्वे दिन, अगर किसी सीडी पर चड़े भी, तो उसको पकड़ लेना, रोक लेना, सीडी पर मिंचणने देना. ना मैं सीरी पर जाओंगा ना मैं मरूंगा वो इस बात को लगाता देखते रहे सातवे दिन जो घोडे हैं राज किया वो हिननाए और एक घोड़ा बेकावू हो गया बहुत जादा उधम मचने लगा सुपब्ध घोडे को अच्छी तरह से सवाल लेते थे इसलिए वो घोड़े की तरफ भागे और घोड़े ने उनको बताते हैं कि पटकी मारी और वो सीडियों से गिर कर मर गए कहानी यहाँ पर दी एंड हो गई पहली बात तो बुद्ध ने कभी किसी का जीवन में कभी कोई बुरा चाहा ही नहीं बुद्ध तो करोना के सागर रहें अगर कोई बुद्ध और कोई अरहत अगर किसी का बुरा सोचता अब यह मन में भी है तो ना तो बुद्ध रहेगा ना वो अरहत रहेगा इसलिए यह कहानी जूटी है कि सीनियों से गिरने के लिए बुद्ध ने कहा हो सकता है कि उन्होंने कहीं ऐसा लगा हो कि ये सराप कीता है या ये सीडियों से गिरेगा या मरेगा कोई बात कही हो मगर बुद्ध कभी अपने मन से किसी को ऐसा नहीं कहेंगे नहीं वो किसी की मिट्ट्य के वारे बात करते हैं नहीं कोई उनसे पूछता है और खास चोड़ से अगर उनके उपर हो तो बिल्कुल नहीं बोलते हैं यानि कोई पूछने आए तो पूछे अगर बुद्ध का रास्ता बदला है तो बुद्ध कभी नहीं कहेंगे ये बात बिल्कुल किलियर है वो अपना काम करते हैं उन्हों जीवन वर अपना काम किया किसी के काम में टांग नहीं गड़ाईगी कोई मरता है तो मरे जी है तो जी है उन्हें फरक नहीं पड़ता अपना काम करना है लोगों को सुद्ध करके आगे करना है दूसरा सुपुद्ध क्यों उनका रास्ता रोकेंगे और क्या कारण है खामेगाई कोई किसी का रास्ता क्यों रोकेगा और बुद्ध क्यों उनकी रास्ते में आएंगे क्योंकि बुद्ध का रास्ता अलग होता है और उनका रास्ता अलग होता है मान भी ले जिकते हैं कि अगर रोका हो या ना रोका हो बात नहीं मगर यहां जो गाथा है गाथा कुछ और कहती है गाथा क्या कहती है ये गाथा और 117 नमबर की गाथा दोनों लगवग एक सी है एक सब्द सिर्फ बदला है इसमें यानि कि ना तो अंतरिक्ष में ना समुन्दर के मज्जे यानि बीच में ना पबतानंग विवरंग पविस्थ ना ही किसी परवत की दर्रा के बीच में प्रवेश करकर छुप कर ने विजतिसो जगति प्रदेसो यानि इस जगत के प्रदेस में ऐसी कोई जगा विदमान नहीं है यतित्थंग नप सहे मच्चू यतित्थंग नप सहे मच्चू का मतलब है जिस स्थान पर आपको मिर्टु दबोश ना ले यानि कि मिर्टु आपको हर्जगे दबोश लेगी यह जो उसमें एक सब्द है नैपसे है यानि नैप सहे का मतलब है जैसे एह सहनिय होता है एह सहनिय मैंसे अगर सहनिय अटा दें तो यहाँ एह सहनिय का मतलब है कि वो सहन नहीं हो सकता यानि कि किसी भी हलत में वो जो सहे का मतलब होता है वो होता है बलात और जबरजस्ती यानि कि वो बलात होगी जबरजस्ती होगी और मच्चू आपको लेके ही जाएगी अगर आपने कहीं भी कोई काम ऐसा किया है और आप उसमें छुपना चाहते हैं आगे भगवान बुद्ध ने जो देशना में बताया वो बताया कि जो मच्चू होती है, मिर्टू होती है दो प्रकार की होती है दो प्रकार की एक कच्ची होती है और एक पक्की होती है अच्छी जो मिर्टू होती है वो आती है जब आपका या तो पहले से ही आपका जो मन आया है सरीर में यानि जहां से आपने जर्म लिया है वो पहले से ही बीमार है या पहले से ही खराब है या पाप से बरा हुआ है और या आपने इस जीवन में बहुत ज़्यादा पाप किये हैं आप पुन नहीं कमा रहे हैं तब आपकी एहतालिक मिर्तु या नेसरगिक मिर्तु या प्रकार्टिक मिर्तु है वो मिर्तु आपकी आईगी अगर आपने सभी काम ठीक हैं, आपने पुन्य कमाया है, आपने पुनाने भी जो पाप हैं, उनको भी हटाया है, विपसन साधरा कर गे, तो फिर आपकी मिर्टु नैचुलर मिर्टु होगी, पक्की मिर्टु होगी, और समय आने पर जब आपका सरीर बुड़ा होगा, तब ह तो अच्ची मिर्टू और पक्की मिर्टू के जो कारण है वो भगवान बुद्रें बहुत वार बताए है कोई बैट्टी जो ऐसा में मरता है वो अपने कारण से ही मरता है कोई उसका और कोई कारण ऐसा नहीं है अगर जैसे आज के समय में कोरोना की महामारी है कोरोना के स्टाल में गोमेंगे तो कोरोना आएगा ही आएगा फिर आपकी मिर्तु आने के चांस बढ़ जाएंगे और कोरोना से दूर रहेंगे साबधानी बढ़तेंगे तो मिर्तु के होने के चांस दूर रहेंगे इसलिए तच्ची मिर्टू और पक्की मिर्टू बहुत बार बताई गई है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सका है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेन गच्छामी तूथियं पी धन्यवाद सेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेन गच्छामी दोपियम पी संगम सर्वं कच्छामी तरतियम पी बुद्धम सर्वं कच्छामी दोपियम पी बुद्धम सर्वं कच्छामी तरतियम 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 पी संगम सर्वं कच्छामी तरतियम पी बुद्धम सर्वं कच्छामी तरतियम पी बुद् पेसन्दं सर्णं तर्शामी साथो, साथो, साथो कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खापदं स्माधियामी कामेस मिछचरविर्मनी सिख्खापदं स्माधियामी